जो सम्विधान निर्वान का दाइच बाबा भीम्रावजी अम्बिटकर साथ को दिया गया था और जो सम्विधान उन्होंने भारत की का प्रस्तुत किया उसी संदर्व में जो सम्विधान सब्ताह कारिकरम पूरे एक सब्ताह तक चलेंगे आज से फ्रारंब होकर आज क्योंकि सम्विधान विवस है 26 नौवंबर तो हम सभी लोग जो सम्विधान का मूल उद्देश्य है उसके बारे में एक यह जो इसका जो में प्रियेंबल है उसको मैं पढ़ोंगा पीशे-पीशे आप लोग भी पढ़के इसका संकल कुल नहीं हम भारत के लोग भारत को एक संपूर प्रभुत्र संपन समाजवादी पंत मिर्पेक्ष लोग तंत्रात्मक गणराज्य मनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक आर्थिक और राजनितिक न्याय विचार अभिव्यक्ति विश्वास धर्म और उपासना की स्वतंत्रता प्रतिष्था और अवसर की समता प्राप्त करने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधूता बढ़ाने के लिए द्रड संकल्प होकर अपनी इस सम्विधान सभा में आज तारीक आज तारीक 27 नॉवंबर 1908 को एतत द्वारा इस सम्विधान को अंगी कृत अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं कि यह सम्विधान के मूल उद्देश से था कि आधारपारी से प्रुबारी अधिकारी हैं को रोना के कोविट 19 के जितने भी जिलन हैं